मुगल एरा के बारे में सुनके आप क्या इमाजन करते हो शायद ये मॉनुमेंट या फिर शायद ये मुगल्स ने इंडिया में करीबन 300 साल तक रूल किया जो जर्णी 1526 में बैटल आफ पानीपत में बाबर की फतेशे शुरू हुई वो 1857 के रिवोल्ट में पहादुर्शा जफर के शिकस्त के साथ खतम होती है इस दोरान इंडियन सबकॉंटिनेंट ने काफी सारे पॉलिटिकल, कल्चिरल और एकनॉमिक डेवलप्मेंट्स देखें इस वीडियो के जरीए मुगल एरा में हुए कल्चिरल डेवलप्मेंट्स उस दोर के पेंटिंग्स और लिट्रेचर्स को समझेंगे दिल्ली पर बाबर के कंक्वेस्ट के साथ इंडिया में टर्को मोंगल ट्रेडिशन का इंफ्लक्स शुरू हो गया कहते हैं एम्पेरर बाबर को नेचर और उसके डिपिक्शन से बड़ा प्यार था अब क्योंकि बाबर का रेन बहुत लंबे दोर तक नहीं रहा इस वज़ा से हमें उनकी दोर की पेंटिंग्स का इतना इल्म नहीं है लेकिन उनके सक्सेसर हुमायू के दोर में मुगल पेंटिंग्स की अच्छी बरकत हुई हमायू शेरशा सूरी से बैटल आफ कन्नौज में हारने के बाद परशिया एक्जाइल में चले गए थे वहाँ पे वो सफाविट डाइनस्टी के रिच और आर्टिस्टिक बहजाद स्कूल ओफ पेंटिंग्स के इंफ्लूइंस में आए जो कि रेनाउंड पेंटर कमलुद्दीन बहजाद की लगसी पर आधारित था उन्हें इस स्कूल की पेंटिंग्स इतनी पसंद आई कि अपने एक्जाइल के बाद जब वो हिंदुस्तान लौट रहे थे वो बहजाद स्कूल के दो नामी पेंटर्स खुआजा अब्दुस्समद और मीर सायद अली को अपने साथ ले आए इसके साथ अब्दुसमद ने वन अफ दा अर्लियस नोन मुगल पेंटिंग्स प्रिंसेज ओफ दे हाउस अफ तीमुर को शकल दी कहते हैं कि अब्दुसमद और मीर सायद अली खुद हुमायू और उनके बेटे दा यांग प्रिंस अखबर को पेंटिंग लेसन दिया करते थे हुमायू की डेथ के बाद जब एम्पेरर अकबर ताच पोशी समालते हैं तो मानो मुगल आर्ट एन कल्चर को नया आया में मिल जाता है हाला कि अकबर खुद बहुत पढ़े लिखे नहीं थे पेंटिंग्स में उनकी रूची बहुत जादा थी उन्होंने अपने फादर के पेटरनेच किये हुए पेंटर्स अब्दुस समद और मीर सयद अली को भी रिटेन कर लिया था एम्पेरर अकबर ने रिटन मैनूस्क्रिप्ट्स को पेंटिंग के फॉर्म में इलस्ट्रेट करने का काम शुरू करवाया और वन अफ दे लार्जेस्ट इलस्ट्रेटिव प्रोजेक्ट्स हम्जा नामा को कमिशन किया हम्जा नामा या दास्ताएं आमिर हम्जा प्रॉफिट मुहम्मद के अंकल आमिर हम्जा के लेजंड की फोकलोर है अक्बर ने आमिर हमजा के रिटन मैनुस्क्रिप्ट को मिनियेचर पेंटिंग्स की शकल देने का प्रोजेक्ट कमिशन किया अब इसके स्केल का अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि इस प्रोजेक्ट को तियार होने में 14 साल का वक्त लगा था 1400 पेजिस के मुगल मिनियेचर जो की अन्यूजवली लाज साइज के थे उन्हें टाइटली वोवन कॉटन क्लोथ पे पेंट किया गया था इसके अलावा अक्बर पहले मुगल रूलर थे जिन्होंने यूरोपियन पेंटिंग्स में भी दल्चस्पी दिखाई जग अक्बर के रेन के दोरान पॉर्टुगिस इंडिया आए और उन्हें बाइबल समेत अलग-अलग पेंटिंग्स गिफ्ट की तो अक्बर के पेंटर्स ने उन पे पने आर्ट फॉर्म में गहराई से स्टडी किया उनके painters ने western paintings के कुछ techniques जैसे की perspective और shading को adopt किया उनके painters को German और finished artworks की भी अच्छी knowledge थी अकबर के rain में तस्वीर खाना establish किया गया जहां painting के काम को एक organized तरीके से execute किया जाने लगा अकबर की secular पहचान उनके painting professionals में भी जलकती है अब्दुस्समत और मीर सायद अली ने कई हिंदू painters को train किया जिसमें से कुछ जैसे की बसावंत और दसावन आगे जाके बड़े मुगल painters बने अकबर के बाद जहांगीर के rain में भी paintings की अच्छी development हुई मगर जहांगीर के दौर में art की pedagogy बदलने लग दे जहां अकबर collaborative paintings को encourage किया करते थें जहांगीर individual artists के paintings को encourage करते थें ये हमें पता चलता है paintings पर मौझूद signatures से अकबर के era में paintings पर multiple signatures देखने को मिलते थें पर जहांगीर के दौर में ये single signatures में तबदील हो गएं जहांगीर को nature से बहुत लगाव था plants, creepers, flowers, animals के paintings उनके दौर में बनने लगें unusually looking flowers और rare animals को भी canvas पर उतारा जाने लगा एक और significant change दिखा manuscript illustrations के downfall में जो कि अकबर के जमाने में बहुत prominent हो गए थे अब album paintings और portraiture को जादा तबज्यू दिया जाने लगा बढ़ता western influence यहाँ पर भी दिखने लगा aerial perspective जो कि western paintings में vividly दिखता था अब वो मुगल paintings में भी दिखने लगा जहांगीर के बाद शा जहां आए शा जहां के दौर में paintings में एक mystic element आ गई realistic paintings of rulers and subjects and the events got replaced with paintings of holy men psychological insights reveal करने वाले portraits बनने लगे एक और significant change यह था कि अब full profile ने three quarter face वाले portraits को replace कर दिया लेकिन शा जहां को अपने father और grandfather जितना paintings में interest नहीं था इसलिए उनके rain में मुगल paintings की बारी किया और richness में decline दिखने को मिला हाला कि paintings में detailing अभी भी बरकरार थी मगर paintings में एक stiffness और formalism आ गया जो कि पहले की paintings की fluid nature से परे था जिसके बदौलत paintings की innovation कम हो गई इसके बाद और अन्जेब का दौर आता है और अन्जेब एक नैतिक वादी शक्स थे जिने आर्ट में बहुत कम दिल्चस्पी थी उनकी सोच फिजूल खर्ची और आरामशुदा जिन्दगी को नागवारा समझती थी हाला कि शुरुवात के दौर में और अन्जेब के दौरा कमिशन की गई कुछ पोट्रेट्स आज finest मुगल पेंटिंग में गिनी जाती है जब 1688 में restrictive religious ordinance लागू किया उसके बाद मुगल पेंटिंग वर्क्शॉप तो मानो बंधी हो गए अच्छे कारिगार दूसरे राजाओं के कोट्स में चले गए और जो कम talented थे वो बजारों में stalls लगाने लगे उसके बाद मुगल डाइनिस्ट्री का decline भी शुरू हो गया सालों के changes और अलग-अलग rulers के interest से मुगल पेंटिंग में Persian, Indian और European influence आया मुगल आर्ट ने आगे के कई schools of painting जैसे की अवधी, लाहोरी, दिल्ली और पतना style को भी influence किया दोस्तों अब बात करते हैं literature की पेंटिंग के साथ साथ मुगल आर्ट और कल्चर की बात literary developments के बिना अधूरी है बाबर की mother tongue Turkish थी और इसी language में उन्होंने अपनी memoir तजू के बाबर भी लिखी अकबर के रेन में जब Persian को अच्छी patronage मिली तब इस memoir को Persian में translate किया गया था वही हुमायू के वक्त उनकी sister गुलाबदन बेगम ने उनकी biography हुमायू नामा लिखी हुमायू को भी पढ़ने और किताबे कलक करने का बड़ा शौक था इसके लिए उन्होंने एक बड़ी library भी बनवाई थी इन्फाक्ट उनकी death भी इसी library के staircases से गिरने के कारण हुई थी अब अकबर का दौर paintings की तरह literature के लिए भी बहुत खास रहा अकबर ने scholar और historian अबुल फैजल को patronage दिया जिनोंने अकबर नामा और अइने अकबर जैसी important literary works को essay किया historical accounts के माइने में important literary work मुंतकब्य तवारिक जो की गजनवी period से अकबर के रेन तक की journey बया करती है उसे भी इसी दौर में लिखा गया अकबर के secular outlook के बदौलत महभारत को Persian book रज्म नामा में translate किया गया उन्होंने रमायन, अथरवेद और लीलावती जैसी literary works को भी explore किया अकबर के scholars तमाम हिंदी, लाटिन, संस्कृत और ग्रीक लिटरेचर को Persian में translate किया करते थे उन्ही के दौर में सूर दास ने ब्रज भासा में सुर सागर लिखी और संतुलसी दास ने अवधी dialect में राम चरित्र मानस की रचना की गुरू गरंद साहिब को भी इसी दौर में compile किया गया और Persian Sanskrit language के gap को bridge करने के लिए एक पार्सी परकाश नाम की dictionary का production किया गया जहांगीर ने अपने autobiography ताजो के जहांगीर लिखकर अपने great grandfather बाबर की रह फॉलो की इसमें उन्होंने अपने शाशन के history के अलावा politics, arts और अपने family के भी कई anecdotes साज़ा किये है शाश जहां के courtier अब्दुल हमिद लहोरी ने पच्शामना लिखा जो की शाश जहां के rain की official historic records बया करती है उनके बेटे दारा सिखो खुद Persian, Arabic और संस्कृत के एक learned scholar थें जिनकी निगरानी में उपनिशद्स, भगवत गीता, रमायन और योगा वशेष्ट जैसे हिंदू literature को Persian में translate किया गया और अंजेब का दौर religious submission का दौर था इस कारण उस वक्त के literature में भी एक religious जुकाव था फत्वाय आलमगिरी और अंजेब की दौरा लिखी गई एक किताब है जिसमें states craft, ethics, military strategy, punishment और economy का बखान शरिया लौ के हवाले से किया गया है कि कैसे मुगल एरा में ruler wise paintings और literature develop हुए इन cultural artifacts को आज भी British Museum और दिल्ली के national museum में archive करके रखा गया है अगले वीडियो में हम बात करेंगे मुगल आर्ट और कल्चर की एक दूसरी aspect की अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चाइनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ें शुक्रिया